Hi guys, welcome back to NB Learning. हम कर रहे हैं इस्माइल आबिद की बुक और एसआई सिस्टम की बुक है और इसमें हम चैप्टर कर रहे हैं जिसमें हमें quantity of air find करनी है। आज का हमारा सवाल है कि एक किलोग्राम फ्यूल जो है उसमें 80 परसेंट कार्बन है, 4.5 परसेंट हाइड्रोजन है, 3.5 परसेंट ऑक्सीजन है बाय वेट। तो हमने quantity of air मालूम करनी है वन के जी ऑफ फ्यूल, यानी एक के जी फ्यूल जलाना है तो हमें कितनी एयर चाहिए होगी। और कह रहा है कि एक्सेस एयर जो है वो हमने 65 परसेंट दी हुई है। तो डाटा में हम देख लें कार्बन 81 परसेंट है, हाइड्रोजन 4.5 परसेंट है और ओ जो है 3.5 परसेंट है। ये हमारा सवाल दिया गया है जी। और फार्मूला आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, hundred dividing by twenty three, eight by three multiply by C plus eight multiply by H plus S minus O. तो ये हमारे पास फार्मूला है जनाब। इस फार्मूले में हम तमाम चीज़ें पुट कर देंगे। सबसे पहले आपने एक काम कर लेना है कि जो कार्बन की परसेंटेज में वैल्यू दी गई है 81 परसेंट, इसको आपको पता है कि जहाँ भी परसेंटेज साथ लगा होता है तो हम उसको 100 पर डिवाइड करते हैं। तो आप 81 को 100 पर डिवाइड करेंगे 0.8 आ जाएगा, 4.5 को 100 पर डिवाइड करेंगे 0.045 आ जाएगा, और जब ओ को आप 100 पर डिवाइड करेंगे 3.5 को तो 0.035 आ जाएगा। तो ये वैल्यू आपने कन्वर्ट कर लेनी है। उसके बाद आपने फार्मूले में ये तमाम वैल्यूज़ रख देनी है। कार्बन की वैल्यू 0.81 100 पर डिवाइड करने से आई, और उसके अलावा हाइड्रोजन की वैल्यू 0.045 और ओ की वैल्यू जो है आपने ऑक्सीजन की माइनस करनी होती है। ऑक्सीजन की वैल्यू हमने इसलिए माइनस करनी होती है कि ये ऑक्सीजन ऑलरेडी हमारे फ्यूल में मौजूद है, तो ये ऑक्सीजन जो होगी हम इसको माइनस करेंगे। तो ये हमारे पास फार्मूला था, सीधा सीधा फार्मूला है और वैल्यूज़ ऊपर हमारे सवाल में दी गई हैं। आपने सिर्फ हंड्रेड पे डिवाइड करना है और इसमें पुट कर देना है, तो आपके पास एयर की क्वांटिटी आ जाएगी टेन पॉइंट एट। अच्छा जी, तो टेन पॉइंट एट आ गया हमारी क्या है एयर की रिक्वायरमेंट है एक के जी फ्यूल के लिए। यानी कि अगर एक के जी फ्यूल अगर हमने जलाना हो तो हमें टेन पॉइंट एट के जी जो है एयर चाहिए। तो अगर एक्सेस एयर की बात करें तो वो कह रहा है sixty five percent excess air है, यानी कि अगर एग्जैक्ट वैल्यू ऑफ यानी कि एक किलो आपने फ्यूल जलाना है तो टेन पॉइंट एट के जी आपको एयर चाहिए। लेकिन हम कंबशन को कंप्लीट करने के लिए क्या करते हैं, एक्सेस एयर देते हैं। एक्सेस एयर से हमें ये पता चलता है कि हमारी जो कंबशन है वो कंप्लीट हो रही है, तो इसलिए हम एक्सेस एयर देते हैं। तो एक्सेस एयर है सिक्सटी फाइव परसेंट, तो आपने टेन पॉइंट एट का सिक्सटी फाइव परसेंट निकाल लेना है। Sixty five dividing by hundred multiply by ten point eight कर देंगे तो seven point zero two two K G, ये सात परसेंट वो एयर है जो हम एक्सेस दे रहे हैं, यानी कि ज़रूरत से ज़्यादा दे रहे हैं, इसलिए ताकि हमारी कंबशन जो है वो कंप्लीट हो जाए। अब आपने क्या करना है, टेन में आपने टेन पॉइंट एट में सेवन ये जमा कर देंगे तो टोटल जो एयर हम दे रहे हैं plus sixty five percent excess air मिला के वो सत्रह इशारिया आठ दो दो के जी दे रहे हैं। यानी कि एक के जी इस फ्यूल को जलाने के लिए, एक के जी फ्यूल को जलाने के लिए सत्रह इशारिया आठ दो दो के जी जो है एयर दी जा रही है, जिसमें sixty five percent excess air भी इंक्लूड है। तो ये था आज का हमारा छोटा सा आसान सा सवाल। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।